Guys welcome to Supritech. आज मैं बताने वाला हूं आपको सी का एक इंपॉर्टेंट प्रोग्राम जो कि है gross salary का प्रोग्राम। बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस इससे gross salary से रिलेटेड आ जाते हैं। आप अगर एग्जामिनेशन देते हो तो आपको सेमेस्टर्स पेपर्स में भी इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो चलिए इसको करते हैं स्टार्ट और बताते हैं कैसे प्रोग्राम के थ्रू आपको gross salary निकालना है। तो आप जबकि स्क्रीन में देख रहे हैं कि इंट जी एस और बी एस और डी ए टी ए लिया मैंने। जी एस मतलब gross salary और बेसिक सैलरी। तो मैं बेसिक सैलरी के थ्रू आपको निकाल के दिखाऊंगा कितने परसेंट पर जो आप जो परसेंट होता है डीए का और टीए का, उस परसेंट के अकॉर्डिंग कैसे आप निकालते हैं gross salary. चलिए प्रोग्राम को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया गाइज लाइक कर लो, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो यहाँ पे हमें करना है, पहले हम प्रिंट एफ, यहाँ पे हम लेंगे इंटर बेसिक सैलरी, ठीक है। उसके बाद हम इसका कंडीशन डाल देते हैं स्कैन एफ का। और कोई भी दिक्कत हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं, एंड आप मुझे Instagram पे भी मैसेज कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब यहाँ पे क्या करना है, डीए कंडीशन डालना है। डीए कंडीशन मैं ये डाल रहा हूँ टेन परसेंट के हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपके अकॉर्डिंग आप उसका अलग परसेंटेज लेना चाहते हैं तो आप अलग परसेंटेज भी निकाल सकते हैं। तो इसको एक काम करते हैं ब्रैकेट के अंदर, क्योंकि इसकी जो अर्थमेटिक वैल्यू के हिसाब से वो सही तरीके से निकले, तो यहाँ पर ये कंडीशन मैंने पुट कर दिया डीए का। अब देख रहे हैं, और इसी तरीके से मैं टीए का बारह परसेंट पे ले लेता हूँ, तो बारह गुने, और जो भी निकलेगा वो बेसिक सैलरी से ही निकलेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो basic salary divide by one hundred. अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमें gross salary होती है वो gross salary सबका ऐड होकर के आती है, बेसिक सैलरी का प्लस डीए का प्लस टीए का, ठीक है। ये हो गया आपका प्रोग्राम रेडी ही, क्योंकि प्रिंट एफ अब हम कंडीशन में डाल देंगे कि gross salary जो मेन कंडीशन था वो हमारा हो गया ख़त्म। अब इसको बस प्रिंट कराना है, तो ये हो गया है परसेंट डी, और यहाँ पे आपको पता है कि क्या डालना है, G S, okay, get C H लगा दीजिए, हो गया प्रोग्राम क्लोज्ड। आप प्रोग्राम देख रहे हैं, बहुत ही इजी प्रोग्राम है, तुरंत आप कर सकते हैं, और मेरी मानिए तो ज़रूर कीजिएगा क्योंकि एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो चलिए इसे करते हैं कंपाइल, कोई भी प्रॉब्लम नहीं, करते हैं रन। बेसिक सैलरी वन थाउजेंड, देख रहे हैं gross salary उसका ऐड होकर के पता चल चुका है। तो इसी तरीके से निकाला जाता है gross salary. Thanks for watching my video.